Hello friends, electronics world YouTube channel में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। मैं DIPANKAR MANDAL. दोस्तों आज हमारे पास एक क्राउन 32 इंच का टीवी आया हुआ है। ये इसकी पिक्चर की कंडीशन देख सकते हैं, पैनल फॉल्ट में आया हुआ है, आप देख सकते हैं। हम टीवी को ऑन करते हैं, ये देखिए टीवी ऑन हुआ और कुछ वर्टिकल बार के साथ हॉरिजॉन्टल लाइनिंग भी है। नीचे कुछ हिस्से में कुछ अलग दिक्कत भी दिख रहा है इसमें। इस फॉल्ट को हम आज रिपेयर करेंगे और इस फॉल्ट की सारी डिटेल भी आपको देंगे, किस तरह से यह फॉल्ट रिपेयर होगा, ये फॉल्ट है किस कारण से यह फॉल्ट आता है, ये सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो वीडियो में आगे बने रहे क्योंकि इस फॉल्ट की सारी डिटेल आपको मिलने वाली है आगे इस वीडियो में। तो चलिए टीवी हम सबसे पहले ओपन कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, टीवी हमने ओपन कर लिया, काफ़ी डस्ट भी है इसमें। पहले ये डस्ट वगैरह हम क्लीन कर लेते हैं। इसके स्केलर पीसीबी में भी काफ़ी डस्ट हमें नज़र आ रहा है। सो ओपन कर लिए, एक बार हम टीवी को ऑन करके और फिर देखते हैं। अलग से हमने की सेट लगाया है इसमें, क्योंकि इसका जो की सेट है वो इसकी बैक कवर के साथ रह गया। सो देखिए ये किस तरीके के सिम्टम्स है, बारीकी से समझेंगे कि ये फॉल्ट एक्चुअल में है क्या। तो पहले हम थोड़ा क्लीन करके फिर आगे बढ़ते हैं। इसमें दो सोर्स कॉप दिया हुआ है, इसकी पैनल के नंबर यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, यहाँ इसका पैनल का नंबर मेंशन किया हुआ है। इसके ऊपर एक लेमिनेट पेपर भी चिपका हुआ है, इसको भी निकालेंगे हम इस कलर के ऊपर। अब यह सेट क्लीन हो चुका है, हम काम करेंगे अभी इसमें। इसमें देख सकते हैं इसकी जो पैनल की नंबर है वो VVH32H167G00 ये पैनल है। इस पैनल की एक ख़ास बात भी है, इस पैनल में 12 वोल्ट भले ही इनपुट हो रहा हो, लेकिन ये पैनल 3 वोल्ट पे वर्क करता है, 3.3 वोल्ट पे। इसमें दो सोर्स कॉप लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं। इसमें ये पैनल प्रोसेसर हो गया, जो टिकॉन प्रोसेसर कहते हैं हम। उसके बाद इसका EEPROM हो गया। यहाँ पर एक रेगुलेटर लगा है 8 लेग की, जो 3.3 वोल्ट बना रहा है। और ये DC to DC IC। ये वर्क कैसे कर रहा है? ये 3.3 वोल्ट पे वर्क इसलिए करता है पैनल, मैं कह रहा हूँ। इसमें यहाँ से 12 वोल्ट इन होता है और ये जो रेगुलेटर IC है इससे 12 वोल्ट 3.3 वोल्ट की सप्लाई बना के इस कॉइल के ज़रिए IC में इनपुट होता है और फिर वहीं से AVDD की सप्लाई बनता है। ये कॉइल से इनपुट होकर यहाँ डायोड लग के स्विच होता है और फिर यहाँ पे AVDD की सप्लाई जो 12 वोल्ट बनता है इसमें, बाकी VGH VGL की सप्लाई यहीं से बन रहा है, बाकी सिग्नल भी यहीं से बन रहा है। छोटी सी IC है, तो इसलिए हम कह रहे हैं कि ये पैनल जो है ये 3.3 वोल्ट पे वर्क कर रहा है। इनपुट भले ही 12 वोल्ट हो, लेकिन ये 3.3 वोल्ट पे वर्क करने वाली पैनल है।
तो इसमें ये एक शिकायत भी आता है कि ये 3.3 वोल्ट की आईसी ख़राब होने से भी ये पैनल नो पिक्चर में चला जाता है और फिर वर्क नहीं करता। हम समझ नहीं पाते कि आईसी में तो 12 वोल्ट इन नहीं हो रहा है, तो ट्रेस करने से पता चलता है कि ये एक्चुअल में 3.3 वोल्ट की ही पैनल है। तो इसमें देखिए यहाँ 12 वोल्ट इनपुट हो रहा है और ये जो रेगुलेटर आईसी है इससे इसमें भी इन हो रहा है और यहाँ से इसमें 3.3 वोल्ट आउट हो रहा है। और ये सप्लाई सीधे आपके दूसरे कॉयल के जरिए, जहाँ एवरीडी की सप्लाई बनेगा, इसके जरिए आईसी में इन हो रहा है, जो DC to DC IC है इसमें इन हो रहा है। और यहाँ से एक डायोड लग के, यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ एक डायोड है, इस डायोड के जरिए स्विच होके फिर आगे कैपेसिटर वगैरह लगे हैं। यहाँ पर एवरीडी के सप्लाई जो 12 वोल्ट इसमें बन रहा है, देख सकते हैं 12.75 यहाँ बन रहा है। तो एवरीडी की सप्लाई इसमें ओके है। यहाँ पर -5 वोल्ट जो VGL की सप्लाई है ये भी ओके है और VGH 29 volt ये भी इसमें ओके है। यहाँ पर VCOM की सप्लाई है ये भी ओके है। सारे वोल्टेज ओके है, लेकिन स्क्रीन की कंडीशन आपने देखा, इसमें क्या हो सकता है वो भी हम ढूंढेंगे फॉल्ट को। ये देखिए अभी भी टीवी उसी कंडीशन में है, वोल्टेज सारे ओके है। तो इसमें हमें अब सिर्फ एक ही चीज़ हम देख सकते हैं, यदि इस पैनल में गेट कॉफ हुआ तो गेट कॉफ भी हम चेक करेंगे। उससे पहले ये दोनों सोर्स कॉफ को हमें चेक कर लेना होगा, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये कॉफ कहीं से बर्न हुआ है, ये चीज़ आपको पहले चेक कर लेना है। सो हमने देखा इसके कॉफ ओके है, लेकिन इसमें दो गेट कॉफ भी दिया हुआ, तो हो सकता है कि इसके गेट कॉफ में कुछ दिक्कत हो, खराबी हो या फिर कोई वोल्टेज सिग्नल मिसिंग हो। तो देखते हैं, हम इसके डेटा निकालते हैं और फिर स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं सारी पॉइंट पे वोल्टेज है नहीं। यहाँ से जो सिग्नल है हो सकता है कोई मिसिंग हो, तो एक बार और हम ऑन करके देखते हैं। इस तरह की कई वीडियो हमारे चैनल पर अवेलेबल है, लेकिन कुछ नए नए टेक्नीशियन हैं जो कमेंट करते हैं किस तरीके से क्या करें, तो उनके लिए यहाँ देखिए हमने कॉफ को छुआ लेकिन कोई हरकत इसमें दिखाई नहीं दे रहा है। तो हमने कॉफ को उल्टा किया और जब चेक किया तो इसमें हमें VGL की सप्लाई मिसिंग मिली। इसका डेटा हमारे पास अवेलेबल नहीं था, तो हमने एक प्रोटेक्शन लिया। पहले तो सारे टेस्ट पॉइंट पे वोल्टेज चेक किया तो हमें पता चला कि इसमें VGS की सप्लाई नहीं है। तो फिर ये देखिए हमने एक प्रोटेक्शन, आप हाई ओम्स की रेजिस्टेंस ले सकते हैं, हम इसमें 15K का रेजिस्टेंस यूज़ कर रहे हैं। तो देख सकते हैं यहाँ VGL पे जैसे ही हम टच करते हैं VGL की सप्लाई मिसिंग था, इसमें पिक्चर बनने लगा है। अब इसको जो है हम सोल्डर के ज़रिए हम इसको सोल्डरिंग कर देंगे और फिर सेट को पैक करेंगे, ओके हो जाएगा।
दोस्तों इस तरह की फॉल्ट आप देख सकते हैं, वर्टिकल बार भी था इसमें और नो पिक्चर की इशू था, लगेगा कि कॉफ ख़राब है, लेकिन ऐसा था नहीं। सो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट पे ज़रूर बताइएगा, और अभी तक यदि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन ऑल पर क्लिक करें। यदि आप नए हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी मददगार साबित।